नमस्कार दोस्तों, Bhaktidwar Television के नए अध्याय धर्म यात्रा में आपका स्वागत है। हम आपके लिए लेकर आए हैं भारत के प्राचीन देवस्थलों की अमर गाथा और इनसे जुड़े अनेकों रोचक तथ्य। तो बने रहें हमारे साथ और देखते रहें Bhaktidwar Television. हमारा प्रयास सदा रहे आपके साथ। आज हम आपको दिखाने वाले हैं भगवान गणेश की बिना सूंड वाली प्रतिमा। जी हां दोस्तों, वैसे भारत देश में भगवान श्री गणेश की आपने कई प्रतिमाएं देखी होंगी, लेकिन जयपुर के बिना सूंड वाले भगवान गणेश जी के आज हम आपको दर्शन करवाने वाले हैं। आपको तो बने रहना है बस हमारे साथ और देखते रहें Bhaktidwar Television. Jaipur शहर में अरावली पर्वत पर स्थित देश का एकमात्र ऐसा मंदिर जहां बिना सूंड वाले गणेश जी की प्रतिमा है। ये मंदिर गढ़ गणेश के नाम से विख्यात है। बताया जाता है कि सवाई जयसिंह ने 18वीं शताब्दी में जयपुर की स्थापना के लिए गुजरात के विशेष पंडितों को यहां बुलाकर अश्वमेध यज्ञ करवाया था और राजा ने जयपुर की नींव रखते समय बाल रूपी गणेश जी की प्रतिमा को शहर के उत्तरी दिशा में स्थापित किया गया था। पंडितों का मानना था कि पर्वत पर विराजमान भगवान गणेश जी पूरे शहर को आशीर्वाद प्रदान करते रहेंगे। धरती से 500 मीटर की ऊंचाई पर बने Garh Ganesh Mandir तक पहुंचने के लिए हर रोज एक सीढ़ी का निर्माण करवाया जाता था। इस तरह पूरे 365 दिन तक एक-एक सीढ़ी का निर्माण चलता रहा। आज मनोकामना पूरी करने के लिए दूर-दूर से सैकड़ों श्रद्धालु 365 सीढ़ियां चढ़कर मंदिर तक पहुंचकर बिना सूंड वाले बाल रूप श्री गणेश के दर्शन करते हैं। इस मंदिर की स्थापना के साथ ही यहां फोटोग्राफी निषेध कर दिया गया था और यही कारण है कि आज तक भगवान गणेश की एक भी तस्वीर किसी के सामने नहीं आ सकी है। बस इसे भक्तजन अपनी आंखों से देख सकते हैं और 300 साल बीतने पर भी कोई इस मंदिर के गर्भगृह की तस्वीरें नहीं ले सका है। मंदिर की खास बात यह है कि सवाई जयसिंह की वास्तुशास्त्रियों ने मंदिर का निर्माण ऐसी जगह करवाया कि सिटी पैलेस से खड़े होकर राजा हर रोज सुबह शाम मंदिर में आरती के दर्शन कर सकते थे। इस मंदिर में आने वाले भक्तों का मानना है कि लगातार 7 बुधवार यहां दर्शन करने से मनचाही मनोकामना पूरी हो जाती है। मंदिर के मुख्य द्वार पर दो चूहे भी स्थापित हैं, जिनके कान में भक्त अपनी इच्छाएं बताकर जाते हैं। चूहे उन इच्छाओं को बाल गणेश तक पहुंचाते हैं और गढ़ गणेश उनकी इच्छा जरूर पूरी करते हैं। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। ऐसे रोचक तथ्यों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।